नमस्कार। रीतिकालीन काव्य का इतिहास भाग तीन में आज हम करेंगे रीतिकाल की युगीन परिस्थितियाँ। रीतिकाल की युगीन परिस्थितियों में हम देखेंगे कि ऐसे क्या राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, साहित्यिक कारण थे, परिस्थितियाँ थी जिनके कारण यह काव्य लिखा गया। सबसे पहले हम देखेंगे कि तत्कालीन राजनीतिक परिस्थितियाँ क्या थी। राजनीतिक परिस्थितियों पर अगर हम बात करें तो वह काल ऐसा था जब मुगल शासन अपने पूरे वैभव पर था। मुगल शासन के चरमोत्कर्ष का, हास का और पतन का काल था। क्रमशः इस पर बात करें तो शाहजहां के शासनकाल में वह अपने चरमोत्कर्ष पर था। शाहजहां के पश्चात दारा शिकोह ज्येष्ठ पुत्र उनके अपनी धार्मिक सहिष्णुता व उदारता के लिए प्रसिद्ध हुए, लेकिन औरंगज़ेब जो हैं वो उनके बिल्कुल विपरीत थे। औरंगज़ेब थोड़े समय के लिए राजगद्दी पर आए और तब राज्य जो है वो छोटे छोटे टुकड़ों में बट गया और केंद्र की पकड़ उस समय ढीली होने लगी और उसी समय वह समय था जब नादिर शाह ने जो है वो आक्रमण किया। सन 1738 में नादिर शाह ने आक्रमण किया था। इसके साथ ही अहमद शाह अब्दाली ने भी आक्रमण किया था। अहमद शाह अब्दाली का आक्रमण 1761 में हुआ था। इन दोनों आक्रमणों के द्वारा और अंग्रेज़ों द्वारा धीरे धीरे आधिपत्य जमाने के कारण जो वास्तविक सत्ता है वो अंग्रेज़ों के पास चले जाने लगी। उनके पास जो है वो धीरे धीरे सत्ता का हस्तांतरण होने लगा। और 1803 के आसपास सारे उत्तर भारत में लगभग अंग्रेज़ों द्वारा अधिकार कर लिया गया। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से मुगल साम्राज्य का कारुणिक अंत हुआ और जो प्रदेशों की राजनीतिक दशा थी वो भी बहुत शोचनीय थी। राजस्थान के राजपूत अपने थोथे अहंकार में थे, उनमें बहुपत्नी प्रथा का प्रचलन था। आपसी कलह के कारण वे निर्वीर्य निर्वीर्य और खोखले हो चुके थे। हाँ, बुंदेलों के जो मराठा थे, मराठों के साथ अवश्य लाभ उठाने का प्रयत्न किया, लेकिन उन्हें भी सफलता नहीं मिली।
हिंदू रजवाड़ों व अवध के नवाबों को अंततः मुगल साम्राज्य के समान ही अपना कारुणिक अंत देखना पड़ा। ये ये सारी राजनीतिक उथल पुथल तत्कालीन समय में हुई, जो कहीं ना कहीं रीतिकालीन काव्य के बीजारोपण का कारण भी बनी। अब हम बात कर लेते हैं सामाजिक परिस्थितियों की। सामाजिक परिस्थितियों की दृष्टि से देखें तब भी यह काल घोर अंधपतन का युग था, काल था। इस काल में सामंतवाद का बोलबाला था और इस, इसका प्रभाव, सामंतवाद का प्रभाव जनता पर भी पड़ा। सामाजिक व्यवस्था का केंद्र बिंदु बादशाह था, बाकी मनसबदार व अमीर उमराव उसके अधीन थे और नीचे वालों का कर्तव्य ऊपर वालों का, ऊपर वालों को हर तरह से प्रसन्न करना और उनका अधीनता स्वीकार करना था। दो तरह के वर्ग थे समाज में, शासक वर्ग जो संपन्न था, शासित वर्ग जो पीड़ित था। शासित वर्ग में एक और श्रमजीवी व कृषक आते हैं तो दूसरी आते थे और दूसरी ओर सेठ, साहूकार, दुकानदार, व्यापारी आदि। और जो शासित वर्ग है उसके अंतर्गत पीड़ित वर्ग वही था जिसमें श्रमजीवी, कृषक ये लोग आते थे। गरीब की आर्थिक स्थिति बहुत शोचनीय थी। शासक वर्ग व संपन्न वर्ग बिना कुछ किए हुए भी संपन्न था और जो श्रमजीवी हैं, जो शासित हैं, जो गरीब हैं, वो बहुत मेहनत करने के बाद भी उनको कुछ प्राप्त नहीं होता था, अपना पेट भरने लायक भी प्राप्त नहीं कर पाते थे। जनसाधारण के लिए सुविधाओं का अभाव था, जिससे लोग भाग्यवादी व नैतिक मूल्यों से रहित हो चुके थे और नारी को भी एक तरह से संपत्ति माना जाता था, इसलिए अल्प आयु में ही उसका विवाह कर देने का प्रचलन था और विलासिता समाज में हावी थी, ऐश्वर्य व अनैतिक संबंधों का बोलबाला था और इस तरह से समाज जो है वो अपने आप में अधोमुखी परिस्थिति में था, उसका विकास नहीं हो रहा था, वह बिल्कुल पतन की ओर अग्रसर था। इस तरह हम देखते हैं कि राजनीतिक और सामाजिक परिस्थितियाँ तत्कालीन समय की अच्छी नहीं थी।
और यही कारण था कि रीति काल में भी हमें उसके, उसका प्रतिबिंब, उसकी छाया दिखाई देती है। आगे बची हुई युगीन परिस्थितियां, सांस्कृतिक परिस्थितियां, साहित्यिक परिस्थितियां, वो हम अगली किश्त में वीडियो के अगले भाग में करेंगे।